नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे YouTube channel Arun Academy में। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर चार से। पिछले वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर तीन तक देख लिया था, तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का वीडियो। पहला क्वेश्चन है हमारा, लघु बीजाणुधानी तथा गुरु बीजाणुधानी में कोई तीन अंतर लिखिए। तो चलिए देखते हैं। पहला अंतर हो जाएगा हमारा कि लघु बीजाणुधानी जो होती है वो पुष्प का नर भाग होता है, या फिर ऐसे भी हम कह सकते हैं कि लघु बीजाणुधानी पौधे के या पुष्प के नर भाग में पाई जाती है, ठीक है, या नर भाग में इसका निर्माण होता है। दूसरा पॉइंट इधर हो जाएगा गुरु बीजाणु जनन में। गुरु बीजाणु जनन में हम क्या लिख देंगे कि इसका निर्माण किसमें होता है, मादा भाग में होता है, ठीक है। दू, अगले दूसरा नंबर, दूसरा पॉइंट हो जाएगा कि लघु बीजाणुधानी के द्वारा लघु बीजाणुओं का निर्माण होता है। लघु बीजाणुधानी के द्वारा किसका निर्माण होता है, लघु बीजाणु बनते हैं, ठीक है, लघु बीजाणु बनते हैं। जबकि गुरु बीजाणुधानी के द्वारा गुरु बीजाणुओं का निर्माण होता है, ठीक है। दो पॉइंट हो गए। तीसरा पॉइंट हम क्या लिख देंगे कि जो लघु बीजाणु जनन होता है यह लघु बीजाणुधानी के द्वारा होता है, यह लघु बीजाणुधानी में लघु बीजाणु जनन की क्रिया संपन्न होती है। गुरु बीजाणु जनन गुरु बीजाणुधानी के द्वारा संपन्न होती है, ठीक है। तो इस प्रकार से ये तीन हमारे अंतर हो गए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अच्छा क्वेश्चन है कि हमारे समाज में लड़कियां पैदा होने का दोष केवल महिलाओं को दिया जाता है, बताएं कि यह क्यों सही नहीं है। देखिए होता क्या है कि जब भी हाँ गांव समाज में या फिर कह लीजिए किसी क्षेत्र में जब ज-, लड़कियां जन्म लेती हैं, लड़कियों यानी पुत्रियां जिसको कहते हो, जिसका जीन होता है एक्स एक्स होता है, ठीक है, और पुत्रों का जीन होता है एक्स वाई होता है। चूँकि हमने पढ़ रखा है लेकिन फिर भी हम उस पर ध्यान नहीं देते हैं कि देखिए जो संतान का लिंग निर्धारण होता है, संतान का जो लिंग निर्धारण होता है वो पिता के लिंगी गुणसूत्रों द्वारा निर्धारित होता है कि लड़की होगी या लड़का होगा, ठीक है। तो अर्थात अगर हम कहें तो लड़कियां या लड़के के पैदा होने में पिता की महत्वपूर्ण भूमिका रहती है, ठीक है। क्यों? क्योंकि पित-, पुत्र कब आएगा? जब मादा का एक्स और पिता का वाई संलयित होते हैं तो पुत्र बनता है, जबकि जब मादा का एक्स और पिता का एक्स बन मिलता है तो पुत्री बनती है, ठीक है। तो यहाँ पर लड़कियों उत्पन्न होने का जो दोष है वो महिलाओं को नहीं देना चाहिए, ठीक है। मतलब सीधे कहने का मतलब यह है, क्यों? क्योंकि संतान का लिं-, निर्धारण जो है वो पिता के लिंगी गुणसूत्रों के द्वारा किया जाता है। चलिए हम नेक्स्ट बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, एक संकर क्रॉस का प्रयोग करते हुए मेंडल के प्रभावता के नियम की व्याख्या कीजिए। तो मेंडल का प्रभावता का नियम क्या है? तो सबसे पहले हम नियम देख लेते हैं कि मेंडल का प्रभावता का नियम क्या होता है।
सबसे पहले हम क्या करेंगे, मेंडल के प्रभावता के नियम की व्याख्या करेंगे। मेंडल का प्रभावता का नियम क्या होता है कि जब एक जोड़ी, ध्यान रखना है यहाँ पर कुछ स्टूडेंट्स जो है गलत कर देते हैं। देखिए मेंडल का, मेंडल ने जो है आनुवंशिकता संबंधित तीन नियमों का प्रतिपादन किया था। एक था हमारा प्रभावता का नियम, दूसरा था पृथक्करण का नियम और तीसरा था हमारा स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम। ठीक है, तो इन तीनों नियमों की अगर हम बात करें, ये तीसरा हो गया स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम। ठीक है, तो इन दो नियमों में लक्षण एक जोड़ी थे, अर्थात लक्षणों की संख्या दो हुआ करती थी। ठीक है, जबकि जो स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम था इसमें लक्षणों की संख्या दो जोड़ी हुआ करती थी, अर्थात चार होती है। ठीक है, मतलब जो स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम है यह द्विसंकर संकरण पर आधारित होता है, जबकि प्रभावता का नियम और पृथक्करण का नियम जो है ये सभी एक संकर संकरण पर आधारित होते हैं। ठीक है, तो देखते हैं परिभाषा क्या हो जाएगी प्रभावता के नियम की, कि जब एक जोड़ी, जब एक जोड़ी विपरीत लक्षणों वाले युग्मकों के मध्य में क्रॉस कराया जाता है, ठीक है, जब एक जोड़ी विपरीत लक्षणों वाले युग्मकों के मध्य में क्रॉस कराया जाता है तो एफ वन पीढ़ी में जो लक्षण प्रदर्शित होते हैं उन्हें हम प्रभावी लक्षण तथा जो छिप जाते हैं उन्हें हम अप्रभावी लक्षण कहते हैं। तथा यह नियम जो है यही क्या कहलाता है, प्रभावता का नियम कहलाता है। जैसे हम यहाँ पर अब हम क्रॉस करवाना है क्योंकि एक संकर संकरण का उदाहरण देना है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे शुद्ध लंबे, यहाँ पर लिखेंगे हम शुद्ध बौने। शुद्ध लंबे का जीन होता है कैपिटल टी कैपिटल टी, जबकि शुद्ध बौने का जीन होता है स्मॉल टी स्मॉल टी। ठीक है, यहाँ पर बन जाएगा कैपिटल टी स्मॉल टी, यहाँ पर भी हो जाएगा कैपिटल टी स्मॉल टी। ये हो गई हमारी एफ वन पीढ़ी, ये ऊपर हो गई पैतृक जनरेशन या पी जनरेशन। ठीक है, तो ये हमारा क्रॉस बन गया। जब हम शुद्ध लंबे और शुद्ध बौने पौधे के मध्य में क्रॉस कराते हैं तो देखते हैं कि एफ वन पीढ़ी में कैपिटल टी और स्मॉल टी, अब यहाँ पर कैपिटल टी जो होता है ये प्रभावी होता है, अर्थात ये अपने अपना लक्षण प्रदर्शित कर देगा, जबकि स्मॉल टी जो है ये बौना है, ये अप्रभावी लक्षण होता है, तो इसका जो लक्षण होता है ये दब जाता है और अर्थात यहाँ पर जो कैपिटल टी है वो प्रभावी लक्षण हो जाएगा और स्मॉल टी क्या हो जाएगा, अप्रभावी हो जाएगा। इसीलिए जो एफ वन पीढ़ी की संतानें होती हैं वो सभी संकर लंबी हो जाती हैं। कैसी हो जाती हैं? सभी संकर लंबी हो जाती हैं। ठीक है, तो हम ऐसे भी कह सकते हैं कि जब एक जोड़ी विपरीत लक्षणों वाले युग्मकों के मध्य में क्रॉस कराया जाता है तो एफ वन पीढ़ी में जो लक्षण प्रदर्शित होता है उसे हम प्रभावी लक्षण और जो लक्षण छिप जाता है या अपना प्रदर्शन नहीं कर पाता है उसे हम अप्रभावी लक्षण कहते हैं तथा यह नियम प्रभावता का नियम कहलाता है। और एक क्रॉस बना देना है, ये हमारा हो जाएगा क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है हमारा, अच्छा है कि कह रहा है कि डीएनए कुंडलनी की कौन सी विशेषता ने वाटसन व क्रिक को डीएनए प्रतिकृति के सेमी कंजर्वेटिव कंजर्वेटिव रूप को कल्पित करने में सहयोग किया है। ये क्वेश्चन हमारे यूट्यूब चैनल पर पहले से ही अपलोड किया जा चुका है, अर्थात वहाँ से भी आप देख सकते हैं। यहाँ पर चलिए हम बता देते हैं, यहाँ पर भी इसका आंसर देख लेते हैं कि वाटसन और क्रिक ने, सभी को पता है कि वाटसन और क्रिक ने ही डीएनए के द्विकुंडलित मॉडल का प्रतिपादन किया था। इसके लिए ही इन्हें सन उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। अब इन्होंने जिस डीएनए का अध्ययन किया था वो बी टाइप का डीएनए था। किस प्रकार का डीएनए था? बी टाइप का डीएनए था। क्यों? क्योंकि बी टाइप के डीएनए में एक कुंडल में न्यूक्लियोटाइड की संख्या दस होती है। ठीक है, तो ये आप याद रखिएगा कि अगर ऐसा भी क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि वाटसन और क्रिक ने किस प्रकार के डीएनए का अध्ययन किया था, तो सही आंसर हो जाएगा बी टाइप का डीएनए। ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, इसमें क्या लिखना है हमको कि वाटसन और क्रिक ने जिस डीएनए का अध्ययन किया था वो बी टाइप का डीएनए था और उसके एक कुंडलन में न्यूक्लियोटाइड की संख्या कितनी थी, दस थी। ठीक है, अब इन्होंने जो है बताया कि जो डीएनए का प्रतिकृति होता है ये सेमी कंजर्वेटिव होता है। क्यों होता है? क्यों? क्योंकि इसके मध्य या इसकी जो श्रृंखलाएं होती हैं, डीएनए की जो श्रृंखलाएं होती हैं, चैन होती हैं, इनके मध्य जो न्यूक्लियोटाइड थे ये युग्मित अवस्था में थे। अर्थात जो एडेनिन होता है वो थायमिन से डबल हाइड्रोजन बंध के द्वारा, जबकि साइटोसिन ग्वानिन से ट्रिपल हाइड्रोजन के बंध के द्वारा जुड़ा होता है। तो यही जो क्रम था, मतलब क्षारकों की उपस्थिति या क्षारकों का युग्मन ही इस संरचना की सबसे मुख्य विशेषता थी। ठीक है, अब हम अगले क्वेश्चन पर आते हैं, क्वेश्चन नंबर पाँच। क्वेश्चन नंबर पाँच क्या कह रहा है कि मलेरिया परजीवी के जीवन चक्र का स्वच्छ नामांकित चित्र बनाइए। तो इसमें आपको फिगर बना देना है, बहुत ही आसान है, फिगर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है पाँच का खा कि जीव विज्ञान के अध्ययन ने संक्रामक रोगों को नियंत्रित करने में किस प्रकार हमारी सहायता की है। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि संक्रामक रोग क्या होते हैं। संक्रामक रोग ऐसे रोग होते हैं जो कि एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में आसानी से फैल जाते हैं या संक्रमण के द्वारा फैल जाते हैं। ठीक है, तो अब इन रोगों से हमें रोकथाम कैसे करनी है, जीव विज्ञान के अध्ययन में हमने क्या सीखा है, तो ये सब आपको पता भी होगा। चलिए दो चार बातें हम बता देते हैं। जैसे संक्रामक रोगों के बारे में अगर हमको नियंत्रित करना है तो जो रोगी है उसके पास नहीं जाना चाहिए। ठीक है, और उस रोगी ने जिन वस्तुओं का यूज किया है उसे हमें तुरंत नष्ट कर देना चाहिए, जला देना चाहिए, ताकि जिससे जो संक्रामक रोग है वो फैलने का डर ना रहे। ठीक है, तो ये सब लिख दिया जाएगा। विभिन्न प्रकार के एंटीबायोटिक्स होती हैं, प्रतिजैविक होती हैं, उनका प्रयोग करके हम संक्रामक रोगों को रोक सकते हैं, सफाई करके रोक सकते हैं, डीडीटी का छिड़काव करके रोक सकते हैं, तो यही सब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा पाँच का गा, जैव उर्वरक किस प्रकार मृदा की उर्वरता को बढ़ाते हैं। सभी को पता है, अरे जैव उर्वरक क्या होते हैं, बायो फर्टिलाइजर क्या है, इनके द्वारा मृदा की उर्वरता को बढ़ाया जाता है, जिसके कारण फसलोत्पादन में वृद्धि होती है और इसी के कारण जो है कृषि क्षेत्र में हरित क्रांति आई थी। क्या आई थी? कृषि क्षेत्र में हरित क्रांति आई थी। ठीक है, हरित क्रांति आई थी, ध्यान रखना है। तो अब ये जैव उर्वरक उर्वरक करते क्या है? ये जैव उर्वरक मिट्टी जो होती है उसमें ह्यूमस का निर्माण कर देते हैं, जिसके कारण मृदा में उपजाऊपन बढ़ जाता है और जो उत्पादन क्षमता होती है वो भी बढ़ जाती है। ठीक है, अब अगले क्वेश्चन पर आते हैं, पाँच का घ, वैक्यूलोवायरसिस क्या है? वैक्यूलोवायरसिस क्या है? वैक्यूलोवायरसिस का निर्माण वैक्यूलोवायरस से किया जाता है। एक प्रकार का विषाणु होता है जो कि पीड़कनाशी, क्यों पीड़कनाशी या जिसको हम कहते हैं कीटनाशी, पीड़कनाशी या कीटनाशियों को नष्ट कर देता है या उनका भक्षण कर देता है, जिसके कारण फसलों पर इनका कोई भी प्रभाव नहीं पड़ने पाता और फसलोत्पादन में वृद्धि होती है। अगला क्वेश्चन है हमारा सिक्स का का क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित पर टिप्पणी लिखे, निम्नलिखित पर टिप्पणी लिखे। पहली टिप्पणी दी गई पीसीआर। पीसीआर क्या होता है सभी को पता है, पीसीआर पॉलीमरेज चैन रिएक्शन इसका फुल फॉर्म होता है। इसकी खोज जो है कैरी मुलिस ने की थी। किसने की थी? कैरी मुलिस ने की थी। इन्होंने क्या किया था और इसका कार्य क्या होता है, इसके द्वारा होता क्या है, यही आपको लिखना है कि पीसीआर के द्वारा जो है हम प्राप्त डीएनए की प्रतिलिपियां बनाते हैं। ठीक है, घटना स्थल पर प्राप्त जो डीएनए होता है उसकी हम प्रतिलिपियां तैयार करते हैं। ठीक है, अगला, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि प्रतिबंध एंजाइम क्या होते हैं। प्रतिबंध एंजाइम क्या होते हैं सभी को पता है कि प्रतिबंध एंजाइम का प्रयोग जो है बायोटेक्नोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है और इसमें क्या किया जाता है, इसे हम डीएनए अणु की आणविक कैंची कहते हैं। क्या कहते हैं? डीएनए अणु की आणविक कैंची कहते हैं, आणविक कैंची कहते हैं। अर्थात इसके द्वारा हम क्या करते हैं, डीएनए के छोटे-छोटे या डीएनए को छोटे-छोटे खंडों में काटते हैं। ठीक है, डीएनए के डीएनए को छोटे-छोटे खंडों में काटते हैं और इसी के द्वारा ही जब हम काटेंगे तभी तो हमारा क्या बनेगा, पुनः संयोजक या पुनर्योगज, पुनर्योगज डीएनए का निर्माण किया जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि जैव प्रौद्योगिकी का कृषि क्षेत्र में क्या उपयोग है। सभी को पता है कि जैव प्रौद्योगिकी का उपयोग कृषि में बहुत ही महत्वपूर्ण उपयोग है। इसी के द्वारा जो है जीएमओ बनाए गए, जीएमओ जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म मतलब आनुवांशिक रूपांतरित जीव बनाए गए, आनुवांशिक रूपांतरित फसलें बनाई गई। जैसे इसी में हम पढ़ते हैं बीटी कपास, बीटी फसलें, ये सब भी कीटनाशक होती हैं। ये सभी जो बीज होते हैं या ये सभी जो फसलें होती हैं कीटनाशी होती हैं, पीड़कनाशी होती हैं, जिन जिसके कारण इनमें इनके द्वारा उत्पादन की क्षमता बढ़ बढ़ जाती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन कह रहा है पारजीवी जंतु से आप क्या समझते हैं, कोई एक उदाहरण दीजिए। पारजीवी जंतु क्या होते हैं? पारजीवी या इसे हम पारजीनी भी कहते हैं। पारजीनी अर्थात ट्रांसजीनिक जीव क्या होते हैं? ट्रांसजीनिक जीव क्या होते हैं? ऐसे जीव होते हैं जिनमें हम जीन का स्थानांतरण करके उन्हें परिवर्तित कर देते हैं या बदल देते हैं। जैसे एग्जाम्पल बताया गया होगा कि जैसे कोई मान लीजिए कोई गाय है वो दो लीटर दूध दे रही और कोई गाय है वो दस लीटर दूध दे रही, तो हम क्या करेंगे, जो ये दो लीटर वाली गाय दूध देने वाली गाय थी उसके जीन में हम परिवर्तन कर देंगे, अच्छा जीन डाल देंगे और जब अच्छा जीन पड़ जाएगा तो ये भी दूध की मात्रा में वृद्धि कर देता है और इसी के कारण इनमें श्वेत क्रांति हुई थी। ठीक है, कौन सी क्रांति हुई थी? श्वेत क्रांति हुई थी। अगला क्वेश्चन है हमारा शीत निष्क्रियता तथा शीत निष्क्रियता तथा ग्रीष्म निष्क्रियता में अंतर लिखो। ठीक है, तो एक तरफ हम एक तरफ हम डालेंगे शीत निष्क्रियता और दूसरी तरफ डाल देंगे हम ग्रीष्म निष्क्रियता। शीत निष्क्रियता क्या होती है? तो ऐसे जंतु जो शरद ऋतु में सुप्तावस्था में चला, मतलब शीत निष्क्रियता का मतलब शीत ऋतु में निष्क्रिय हो जाए, निष्क्रिय का मतलब सुप, सुप्तावस्था में चला जाए, चले जाते हैं, उसे हम क्या कहते हैं? शीत निष्क्रियता कहते हैं। ग्रीष्म निष्क्रियता क्या हो जाएगी? मतलब जो ग्रीष्म ऋतु में निष्क्रिय हो जाते हैं, अर्थात ग्रीष्म ऋतु में किसमें चले जाते हैं? सुप्तावस्था में चले जाते हैं, उसे हम क्या कहते हैं? ग्रीष्म निष्क्रियता कहते हैं। ठीक है, तो अगला पॉइंट हो जाएगा कि शीत निष्क्रियता में कि यह गर्म स्थानों पर चले जाते हैं। ये कहाँ चले जाएंगे? जो शीत निष्क्रिय होते हैं जीव वो गर्म स्थानों पर चले जाते हैं, जबकि जो ग्रीष्म निष्क्रिय जीव होते हैं ये कहाँ पर चले जाते हैं? ये ठंडे स्थान स्थानों पर चले जाते हैं। जैसे शीत निष्क्रिय में हम लिख देंगे नार्दन, नार्दन गिलहरी हो जाएगी, नार्दन गिलहरी हो जाएगी। जबकि ग्रीष्म निष्क्रियता में क्या हो जाएगा? मरुभूमि गिलहरी हो जाएगी, इसमें मरुभूमि, मरुभूमि गिलहरी हो जाएगी। ठीक है, तो ये हो गया हमारा अंतर। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन कि बाह्योष्मी और आंतरोष्मी में अंतर लिखिए। बाह्योष्मी और आंतरोष्मी में अंतर लिखिए। तो एक तरफ हम डाल देंगे बाह्योष्मी और दूसरी तरफ हम डाल देंगे आंतरोष्मी। तो बाह्योष्मी में क्या लिखेंगे, आंतरोष्मी में क्या लिखेंगे, चलिए इसमें भी लिख देते हैं। तो पहला पॉइंट हो जाएगा कि बाह्योष्मी में कि ऐसे जंतु जिनके शरीर का तापक्रम अपने चारों ओर जहां वे रहते हैं के अनुसार बदलता है, मतलब जहां पर वो निवास कर रहे हैं उसके अनुसार अगर उनके शरीर का तापक्रम बदल रहा है, चेंज हो रहा है, तो उसे हम कहेंगे बाह्योष्मी कहेंगे। ठीक है, आंतरोष्मी क्या होते हैं? इसमें ऐसे जंतु जिनके शरीर का तापक्रम कारकी नियमन द्वारा स्थिर होता है। ठीक है, मतलब इनका ताप, इनमें तो परिवर्तन होता है लेकिन इनमें परिवर्तन नहीं होता है, सीधा सा अंतर लिख दिया जाएगा। दूसरा अंतर क्या हो जाएगा कि इन्हें हम एक्टोथर्मिक कहते हैं, इन्हें हम एक्टोथर्मिक कहते हैं, जबकि ये जो होते हैं इन्हें हम एंडोथर्मिक कहते हैं। इन्हें क्या कहा जाता है? एंडोथर्मिक। इसे हम एक्टोथर्मिक और इसे हम एंडोथर्मिक कहते हैं। तीसरा अंतर क्या हो जाएगा कि इन्हें हम असमतापी कहते हैं, इन्हें हम असमतापी कहते हैं, जबकि इन्हें हम समतापी कहते हैं। मतलब ये समतापी होते हैं और ये कैसे होते हैं? विषमतापी या असमतापी होते हैं। ठीक है, एक चीज़ और, इन्हें जो बाह्योष्मी होते हैं इन्हें हम शीत रुधिर वाला भी कहा कहते हैं। क्या कहते हैं? शीत रुधिर वाला भी कहते हैं। जबकि ये जो होते हैं इन्हें हम ग्रीष्म या गर्म रक्त वाला कहते हैं। ठीक है, तो ये हमारे अंतर हो गए। अगला क्वेश्चन है हमारा, अब हम दीर्घ उत्तरी में आते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है मनुष्य के नर जनन तंत्र का सचित्र वर्णन कीजिए। इसमें शुक्राणु कहाँ संचित रहते हैं? तो सभी को पता है नर जनन तंत्र के बारे में।
तो इसका वीडियो आपके यूट्यूब चैनल पर पड़ा हुआ है, आप वहाँ से देख सकते हैं। इसमें अगला क्वेश्चन कह रहा है कि इसमें शुक्राणु कहाँ संचित रहते हैं। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन किया गया है कि संचित कहाँ रहते हैं। अगर पूछा जाए कि निर्माण कहाँ होता है शुक्राणुओं का, तो वहाँ पर हम जवाब देंगे कि जो शुक्राणु होते हैं उनका निर्माण होता है वृषण में, लेकिन संचित कहाँ होते हैं तो ये अधिवृषण में संचित होते हैं। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन इसी में दिया गया, पादपों में लघु बीजाणु जनन का सचित्र वर्णन कीजिए। तो ये भी जो वीडियो पड़ा हुआ है, लघु बीजाणु जनन क्या है कि लघु बीजाणु मातृ कोशिका से लघु बीजाणु बनने की प्रक्रिया लघु बीजाणु जनन कहलाती है। तो इसका पूरा वीडियो जो है यूट्यूब चैनल पर पड़ा हुआ है, तो आप जो है सर्च कर सकते हैं और देख सकते हैं। बहुत ही आसान भाषा में पड़ा हुआ है, देख लीजिएगा, दोबारा देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, तुरंत तैयार हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा कि आनुवंशिक कूट क्या होते हैं, आनुवंशिक कूट क्या होते हैं और इनकी विशेषताएं क्या होती हैं। तो आनुवंशिक कूट क्या होते हैं, आनुवंशिक कूट क्या होते हैं? डीएनए अणुओं में स्थित नाइट्रोजनी क्षारकों का वह अनुक्रम जिसमें प्रोटीन संश्लेषण हेतु कोड कोड निहित होते हैं, आनुवंशिक कूट कहलाते हैं। मतलब कह लीजिए कि ये किसके बने होते हैं, नाइट्रोजनी क्षारकों से बने होते हैं। अब इनकी कह रहा है कि विशेषताएं बताइए, तो विशेषताओं में क्या हो जाएगा, पहली विशेषता हो जाएगी इनकी कि ये जो होते हैं ये सदैव त्रिक होते हैं। कितने होते हैं, त्रिक होते हैं, अर्थात ये त्रिअक्षरी होते हैं। दूसरा पॉइंट हो जाएगा कि ये सार्वत्रिक होते हैं, अर्थात समस्त जीवों में पाए जाने वाले जो अमीनो अम्ल होते हैं वो एक ही कोड के द्वारा कोडित किए जाते हैं। मतलब चाहे वो मनुष्य हो चाहे वो जंतु हो, समस्त जीवों में जो पाए जाने वाले अमीनो अम्ल होते हैं वो एक ही प्रकार के कोड को या कोड के द्वारा कोडित किए जाते हैं। अगला पॉइंट हो जाएगा कि इनमें कुछ समापन कोडान होते हैं जो कि तीन होते हैं, जैसे U A A, U A A हो जाएगा, ये समापन कोडान है, यू ए जी है और यू जी ए है, ये समापन कोडान है। ये क्या होते हैं, समापन कोडान होते हैं। और एक जो होता है वो समारंभन कोडान होता है। समारंभन कोडान कौन सा होता है, उसका नाम होता है ए you ji. A you जी होता है, ये समारंभन कोडान होता है। ठीक है, अगला पॉइंट इसी में हो जाएगा कि आनुवंशिक कूट जो होते हैं ये संदिग्ध होते हैं। कैसे होते हैं, ये संदिग्ध होते हैं, अर्थात एक कूट एक प्रकार के एमिनो अम्लों को कोडित करता है। ठीक है, अगला पॉइंट हो जाएगा कि जो आनुवंशिक कूट होते हैं ये क्या होते हैं, आनुवंशिक कूट जो होते हैं ये कॉमा रहित होते हैं, अर्थात इनके मध्य में कॉमा का प्रयोग नहीं करते हैं। तो इस प्रकार से तमाम सारे अंतर विशेषताएं हो जाएंगी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। अगला क्वेश्चन हो जाएगा हमारा कि मेंडल के लक्षणों के पृथक्करण का नियम क्या है, चेकर बोर्ड द्वारा आरेखीय निरूपण सहित वर्णन कीजिए। इसे युग्मकों की शुद्धता का नियम क्यों कहते हैं? तो मेंडल का दूसरा नियम है पृथक्करण का नियम कहलाता है, इसे ही युग्मकों की शुद्धता का नियम भी कहते हैं। ठीक है, इसे ही विसंयोजन का नियम भी कहा जाता है। तो चलिए नियम देख लेते हैं। पृथक्करण का नियम क्या है, जब एक जोड़ी विपरीत लक्षणों वाले युग्मकों के मध्य में क्रॉस कराया जाता है, जब एक जोड़ी विपरीत लक्षणों वाले युग्मकों के मध्य में क्रॉस कराया जाता है तो एफ वन पीढ़ी में, तो एफ वन पीढ़ी में क्या होता है, जो संतानें उत्पन्न होती हैं, वो सभी कैसी होंगी? प्रभावी लक्षणों वाली उत्पन्न होती हैं। कैसी होती हैं? प्रभावी लक्षणों वाली होती हैं। यहाँ पर हम कैपिटल टी कैपिटल टी लिख देंगे, ये हो गया हमारा, यहाँ पर स्मॉल टी स्मॉल टी, ठीक है। एफ वन पीढ़ी की संतानें जो होंगी वो कैसी होती हैं? प्रभावी लक्षणों वाली उत्पन्न होती है। लेकिन जब एफ टू पीढ़ी में पुनः परागण की क्रिया कराई जाती है तो जो, जो युग्मक होते हैं, या कह लीजिए जो युग्मक होते हैं वो पृथक हो जाते हैं, अलग-अलग हो जाते हैं, और यही क्रिया क्या कहलाती है? यही क्रिया कहलाती है पृथक्करण का नियम, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए क्रॉस करवा देते हैं, चेकर बोर्ड के माध्यम से करवाना है, capital T small T capital T small T capital T small T capital T small T. तो ये बन गई सभी संकर संतानें। अब एफ वन पीढ़ी बन गई, एफ टू पीढ़ी में करवा देना है तो एफ टू पीढ़ी में करवा दीजिए। एफ टू पीढ़ी में क्या बन जाएगी? एफ टू पीढ़ी क्या हो जाएगी? यहाँ पर capital T small T capital T small T cross करवा दीजिए, capital T capital T capital T small T, यहाँ पर हो जाए कैपिटल टी स्मॉल टी और स्मॉल टी स्मॉल टी, ये हो गई हमारी एफ टू पीढ़ी। तो ये बन गया हमारा चेकर बोर्ड। अब यहाँ पर देखेंगे तो रेशियो क्या आता है, जो फिनोटाइप रेशियो आएगा वो आएगा तीन अनुपात एक, जबकि जो जीनोटाइप अनुपात होगा वो होगा एक अनुपात दो अनुपात एक, ठीक है। तो ये हमारा नियम हो गया। तो एक बार फिर से नियम सुन लीजिए, परिभाषा सुन लीजिए कि पृथक्करण का नियम क्या होता है कि जब एक जोड़ी विपरीत लक्षणों वाले युग्मकों के मध्य में क्रॉस कराया जाता है तो एफ वन पीढ़ी में प्रभावी लक्षणों वाली संतानें उत्पन्न होती हैं, परंतु जब इनके मध्य पुनः परागण की क्रिया कराई जाती है तो एफ टू पीढ़ी में ये सभी युग्मक पृथक हो जाते हैं और इसी नियम को हम पृथक्करण का नियम कहते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, अनुकूलन को परिभाषित कीजिए। अनुकूलन को परिभाषित कीजिए। अगला, अच्छा एक क्वेश्चन इसी में और दिया था कि इसे युग्मकों की शुद्धता का नियम क्यों कहते हैं? क्यों? क्योंकि एफ टू पीढ़ी में जो युग्मक होते हैं वो सभी पृथक हो जाते हैं, ठीक है, इसीलिए हम इसे युग्मकों की शुद्धता का भी नियम कहते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा कि अनुकूलन को परिभाषित कीजिए, उदाहरण सहित वर्णन कीजिए। अनुकूलन क्या होता है? समस्त जीवधारियों का वायुमंडलीय दशाओं के अनुसार स्वयं को ढालना, यही क्या कहलाता है? अनुकूलन कहलाता है। अब इसमें विभिन्न प्रकार के उदाहरण देना है, जैसे जलोद्भिद पादप क्या होते हैं, उनमें अनुकूलन कैसा होता है, मरुद्भिद पादपों में अनुकूलन कैसा होता है, ठीक है, लवणोद्भिद पादपों में अनुकूलन कैसा होता है, मरुद्भिद जंतुओं में अनुकूलन कैसा होता है, ये सभी आपको बताने हैं। तो इसका वीडियो जो है हम अगले वीडियो में डाल देंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, लास्ट क्वेश्चन है कि किसी भौगोलिक, किसी भौगोलिक क्षेत्र में जाति क्षति के मुख्य कारण क्या है। जाति का मतलब होता है जीव जाति, जैसे मनुष्य की जात है या जीव जंतुओं की जात है। भौगोलिक क्षेत्र में जाति क्षति के, क्षति का मतलब होता है नुकसान, यानी धीरे धीरे जो जातियां विलुप्त होती जा रही हैं उन, उनके विलुप्त होने का क्या कारण है, तो ये सब जो है हम पढ़ लेंगे। तो आशा करता हूं दोस्तों, दोस्तों कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो और समझ में आया हो तो please like, share, comments and subscribe to our YouTube channel Arun Academy. Thanks for watching me.